काश काश कि ये बुक 20 साल पहले पढ़ी होती। ये लाइन अमेरिका के एक बहुत बड़े बिल्डर लेरिशन क्लार्क ने कही थी जब उन्होंने rich dad poor dad को पढ़ी थी। वक्त ऐसे ही बीत जाता है और हम काश में फंसे रह जाते हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जब हमें पता लगती हैं जिससे हमारी लाइफ बदल सकती थी, हमें कुछ सीखने को मिल सकता था या कुछ तरक्की करने को मिल सकता था, पर वक्त बीत चुका होता है और बस हमारे पास रह जाता है तो बस काश, काश कि मैंने ये कर लिया होता। तो आज हम इसी किताब rich dad poor dad पर चर्चा करने वाले हैं। इस किताब में रॉबर्ट कियोसाकी ने अपने दो पिताओं का रेफरेंस लिया है, एक जो रिच डैड थे जिनके पास बहुत पैसा था और एक जो पुअर डैड थे जो बहुत ही गरीब थे। रॉबर्ट कियोसाकी अपने दोनों पिताओं को, अपने दोनों डैड को बराबर का सम्मान देते थे और उनके जो दोनों पिता थे वो भी उन्हें उतना ही प्यार करते थे। अब बहुत सारे लोगों के सवाल हो सकते हैं कि एक वक्त पर एक ही इंसान के दो पिता कैसे हो सकते हैं, या कोई और क्वेश्चन। मुझे लगता है कि हम अगर इस बात पर ध्यान दें कि रॉबर्ट कियोसाकी हमें समझाना क्या चाहते हैं तो हमारे लिए फ़ायदे की बात होगी। हो सकता है उन्होंने ऐसा मान लिया हो, हो सकता है उन्होंने अपने मन को पुअर डैड और अपने दिमाग को रिच डैड माना हो, या हो सकता है कि एक डैड उनके रहे हों और एक उनके किसी दोस्त के। कुछ भी हो सकता है। इम्पॉर्टेंट ये नहीं है कि ये जो डैड का रेफरेंस उन्होंने लिया है ये कहानी काल्पनिक है या असल है। बात यह है कि रॉबर्ट कियोसाकी हमें समझाना क्या चाहते हैं, हमें बताना क्या चाहते हैं। चलिए मान लेते हैं कि रॉबर्ट कियोसाकी के दो पिता थे और उनमें से एक अमीर थे और एक गरीब। तो रॉबर्ट कियोसाकी कहते हैं कि सोच जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करती है और इसी माध्यम से कियोसाकी कहते हैं कि हालांकि वो दोनों पिता उनके अपने थे, हालांकि वो दोनों पिता उनका उतने ही शिद्दत से, उतने ही मन से ख्याल रखते थे, उतना ही प्यार करते थे, अपनी जान न्यौछावर करते थे, हमेशा ये सिखाने की कोशिश करते थे और ज़िंदगी में आगे बढ़ाने की कोशिश करते थे। पर ऐसा क्या था कि उनके एक पिता अमीर थे और एक गरीब? ये सारा खेल है सोच का, ये सारा खेल है नज़रिए का। नज़रिया ही इंसान को तरक्की दिला सकता है और नज़रिया ही इंसान के जीवन की नाव डुबा सकता है। और इसी पर किसी ने एक बहुत कमाल की बात कही है कि नज़र का इलाज तो हो सकता है पर नज़रिए का नहीं। तो ये हमारे ऊपर है कि हम किस रंग का चश्मा पहनकर कैसा मौसम देखते हैं। इसलिए अगर हम अपने आप को पॉजिटिव रखते हुए, अपना नज़रिया सकारात्मक रखते हुए अपने लाइफ के बारे में सोचें तो कुछ भी हो सकता है। तो बस अब आज के लिए इतना ही। जुड़े रहिए हमारे साथ, मिलते हैं आपको अगले एपिसोड में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thank you.